Hello students, welcome back to our channel Bioverse, the universe of biology. तो आज का हमारा टॉपिक है glycolysis. ये बहुत ही कॉमन टॉपिक है और कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Glycolysis का नाम आपने टेंथ ट्वेल्थ में भी मेरे ख्याल से सुना होगा, लेकिन आज हम glycolysis को इस तरह से पढ़ेंगे जिससे कि ये टॉपिक हमारा एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए, आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स ना हो। अक्सर जब बच्चे glycolysis का टॉपिक पढ़ते हैं तो स्टेप्स में कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस स्टेप पे कौन सा प्रोसेस हो रहा है या फिर कौन सी एंजाइम, अ, किस चीज़ से इनहिबिट हो रही है, किसका क्या फंक्शन है। तो आज हम ये सब चीज़ें एकदम अच्छे से पढ़ेंगे और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ पढ़ेंगे कि आप इसे कैसे अच्छे से याद रख सकते हैं और अपनी लॉन्ग टर्म मेमोरी में कैसे इस टॉपिक को आप डाल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि glycolysis वर्ड का मीनिंग क्या होता है। ये वर्ड एक ग्रीक अल्फ़ाबेट से आया हुआ है। ग्लाइकिस मतलब होता है स्वीट या फिर शुगर और लिसिस मतलब होता है स्प्लिटिंग। तो यहाँ पे हमें सिंपली अगर glycolysis को डिफाइन करना हो तो ये आप शुगर की स्प्लिटिंग को glycolysis कहते हैं। ठीक है, अब एम्बेडन, मेयरहॉफ, पार्नास पाथवे इसको इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये तीनों जो है साइंटिस्ट के नाम हैं। एम्बेडन, मेयरहॉफ एंड पार्नास ने इसको डिस्कवर किया था। तो ये glycolysis एक्चुअली में है क्या? ये glycolysis एक्चुअली में है एक ऑक्सीडेटिव प्रोसेस। ध्यान देने वाली बात है कि ये एक्चुअली में एक ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है जिसमें एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज को पार्शियली ऑक्सीडाइज किया जाता है टू मोल्स ऑफ पायरुवेट में। तो यहाँ पे देखिए आपको दो इंपॉर्टेंट बातें सुन-, समझने को मिली। पहली बात कि इसका जो स्टार्टिंग जो सबस्ट्रेट है वो ग्लूकोज है और जो यहाँ पे आपका प्रोडक्ट मिल रहा है वो पायरुवेट है। तो ग्लूकोज से पायरुवेट तक के जो सफ़र होता है उसको glycolysis कहते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ध्यान देने वाली बात है, ये प्रोसेस जो होती है अकर कहाँ करती है? ये आपके साइटोसॉल में अकर करती है। जैसे ये सेल होता है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है, यहाँ पे और बाकी सारे सेल ऑर्गेनल्स हैं। तो ये जो एरिया है इसको साइटोसॉल कहते हैं। न्यूक्लियस के अलावा जो यहाँ पे जो भी लिक्विड प्रेजेंट है उसको साइटोसॉल कहते हैं, एक्सेप्ट द ऑर्गेनल। ओके, तो यहाँ पे जो है आपका glycolysis अकर करता है। ये हर एक सेल में प्रेजेंट होता है, हर एक ऑर्गेनिज्म के हर सेल में glycolysis अकर करता है, चाहे वो एरोबिक हो या एनारोबिक हो। इसका मतलब ये हो कि glycolysis को ऑक्सीजन के प्रेजेंस या एब्सेंस दोनों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। तो यहाँ तक हमें तीन बातें पता चली कि ये ग्लूकोज की स्प्लिटिंग होती है glycolysis में, ये प्रोसेस अकर करता है साइटोसॉल में, और ये प्रोसेस ऑक्सीजन के प्रेजेंस या एब्सेंस से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इस प्रोसेस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, कुछ सेल्स होते हैं जिसमें कि माइटोकॉन्ड्रिया नहीं प्रेजेंट होता है, जैसे कि आरबीसी, लेंस है अपनी आंखों के, कॉर्निया है, तो इन सब की एनर्जी जो होती है मेनली glycolysis से मिलती है। क्योंकि देखिए जो आपका क्रेब्स साइकिल वर्क करता है वो हमेशा माइटोकॉन्ड्रिया में वर्क करता है, लेकिन अगर माइटोकॉन्ड्रिया ही नहीं है इसका मतलब आपका जो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन से लेके सारे प्रोसेसेस हैं वो अकर ही नहीं कर पाएंगे। तो एनर्जी का मेन सोर्स यहाँ पे आपका glycolysis हो गया, ठीक है। और यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है कि नो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन नीडेड। अब देखिए कुछ सेल ऐसे होते हैं जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट तो होते हैं लेकिन बहुत लेस अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, तो वहाँ भी जो एनर्जी का मेन सोर्स होगा वो क्या होगा, glycolysis, क्योंकि वहाँ पे आप एरोबिक कंडीशंस मेंटेन नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ तक ये इंट्रोडक्शन हो गया glycolysis का। अब चलिए देखते हैं कि स्टेप्स क्या हैं। तो टोटल glycolysis के स्टेप्स को हम, अ, दो भागों में बांट सकते हैं। टोटल स्टेप होते हैं टेन और इन टेन स्टेप्स को आप दो भागों में बांट सकते हैं। अब चलिए let's see the total steps of glycolysis. तो यहाँ पे glycolysis में टोटल टेन स्टेप्स हैं। इन स्टेप्स को हम टू फेजेस में बांट सकते हैं। इसमें से एक आपका प्रिपरेटरी फेज होगा और एक पे ऑफ फेज होगा। तो जैसे प्रिपरेटरी फेज को आप ऐसा समझिए कि इसमें आपको मेहनत करनी है और पे ऑफ फेज है आपका जब आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है, आपको उससे बेनिफिट होगा। ओके, तो प्रिपरेटरी फेज में हमेशा हमें इनपुट देना होता है। आपकी जो भी एनर्जी करेंसी है यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे हमारी एनर्जी करेंसी एटीपी है, तो प्रिपरेटरी फेज में हमें एनर्जी इन्वेस्ट करनी होगी, एटीपी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराना होगा और पे ऑफ फेज में आपको वही एटीपी वापस मिलेगी, ठीक है। तो देखते हैं इसमें क्या होता है। तो देखिए पहले प्रिपरेटरी फेज को देखते हैं। प्रिपरेटरी फेज के जो, अ, इसमें जो, अ, आपके टोटल टेन स्टेप्स हैं, तो उसमें जो पहले के पांच स्टेप्स हैं वो प्रिपरेटरी फेज में आते हैं। इसमें जैसे मैंने बताया आपको एनर्जी कंज्यूम करी जाएगी। यहाँ पे ग्लूकोज को फॉस्फोरिलेट किया जाता है, मतलब कि एडिशन ऑफ फॉस्फेट, यहाँ पे फॉस्फेट को ऐड किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो बार फॉस्फोरिलेशन होगा, ठीक है, और दोनों बार आपका जो है एटीपी यहाँ पे कंज्यूम होगा। जित-, जो फॉस्फोरिलेशन जब होगा तो आपका एटीपी लगेगा, ठीक है। अब उसके बाद देखिए सी सिक्स कार्बन पे फॉस्फोरिलेशन हो रहा है और सी वन कार्बन पे फॉस्फोरिलेशन हो रहा है और टोटल टू एटीपी यहाँ पे कंज्यूम हो रहा है, ठीक। तो देखिए यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है, कभी भी अगर आपसे पूछा जाए कि किस फेज़ में आपके एटीपी जो है लगेगा तो वो हमेशा प्रिपरेटरी फेज़ में लगेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक बात ध्यान देनी है कि ये, ये जो है ये आगे भी चल के एक्सप्लेन होगा, लेकिन अभी के लिए आप समझिए इसको कैसे ये वर्क कर रहा है। एफ बी पी मतलब फ्रक्टोज बाई फॉस्फेट जो है ये स्प्लिट होता है और ये जो है ये सिक्स कार्बन कंपाउंड है, ठीक। ये स्प्लिट होके दो थ्री कार्बन कंपाउंड बनाता है, जिसमें से एक होता है आपका ग्लिसरेट थ्री फॉस्फेट और ये फिर आगे के फेज़ में जाता है जो कि हमारा पे ऑफ फेज़ है, ठीक है। तो प्रिपरेटरी फेज़ का एंड प्रोडक्ट आपका ये है जी थ्री पी।
ग्लिसरेट थ्री फॉस्फेट, ठीक। अब आगे चलते हैं, चलते हैं पे ऑफ फेज पे। अब पे ऑफ फेज पे आपको क्या देखना है, पे ऑफ फेज पे आपका लास्ट के फाइव स्टेप्स होते हैं। इसमें एनर्जी रिलीज होती है, मतलब कि आपका एटीपी यहाँ पे गेन होगा, एटीपी गेन होगा। फिर यहाँ से जो जी थ्री पी आया था ना, जो जी थ्री पी आया था आपका, वो यहाँ पे कंज्यूम हो जाएगा। अब जी थ्री पी को कन्वर्ट किया जाएगा पायरुवेट में। ये लास्ट के फाइव स्टेप में डायरेक्ट नहीं कन्वर्ट किया जाएगा, यहाँ पे और सब स्टेप्स हैं अभी हम देखेंगे। लेकिन आप इसका आ, समझ लीजिए कि स्टार्टिंग जो है पे ऑफ फेज की वो जी थ्री पी पे है और एंडिंग जो है वो पायरुवेट पे है, ठीक है। इसकी स्टार्टिंग ग्लूकोज पे थी, ग्लूकोज पे थी इसकी स्टार्टिंग, और इसकी एंडिंग थी जी थ्री पी पे, ठीक। अब चलिए देखते हैं। तो यहाँ देखिए आपका दिया हुआ है टोटल यील्ड, अगर आपसे कोई पूछे तो दो एटीपी आपका और दो एनएडीएच, ये आपका टोटल यील्ड है glycolysis का। और एक एनएडीएच को अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो 2.5 एटीपी बनता है। इस लिहाज से टोटल आपका सेवन एटीपी का बेनिफिट होता है नेट। अगर कोई पूछे कि अगर आपका जो नेट गेन है glycolysis का वो कितना है, तो एरोबिक कंडीशन में आपका सेवन एटीपी होगा, क्योंकि एनएडीएच जो है एटीपी में तभी कन्वर्ट होता है जब कंडीशंस एरोबिक होते हैं, ठीक है। आगे हम समझाएंगे इस चीज़ को, आगे आने वाले लेक्चर्स में और अच्छे से क्रेब्स साइकिल, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन सबके आपको प्रॉपर notes मिलेंगे। तो मेक श्योर कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। तो आगे देखते हैं अब इसमें आपको, और अगर एनारोबिक कंडीशन है तो सिर्फ दो एटीपी का गेन होगा। तो यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि नेट गेन ऑफ glycolysis, तो in aerobic condition the net gain is seven ATP and in the anaerobic condition the net gain is two ATP. So you have to keep this in mind. Now there are two important enzymes, जैसे कि यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट एंजाइम्स हैं, आपको इनके बारे में बहुत अच्छे से जानने की ज़रूरत है। एक एंजाइम है हेक्सोकाइनेज और एक एंजाइम है ग्लूकोकाइनेज, ठीक है। अब ये दोनों हैं एलोस्टेरिक एंजाइम्स। एलोस्टेरिक एंजाइम्स यहाँ पे टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में अभी के लिए बस आप इतना जान लीजिए कि इसमें कोई एक एफेक्टर होता है जो आप एंजाइम के फंक्शन को अफेक्ट करता है, या तो वो उसको प्रमोट कर सकता है या तो उसको रिड्यूस कर सकता है, ठीक है। और यहाँ पे सबस्ट्रेट और एफेक्टर दोनों का जो बाइंडिंग साइट होता है एंजाइम के लिए वो अलग-अलग होता है। एंजाइम पर जो दोनों का बाइंडिंग साइट होता है वो अलग-अलग होता है। तो अभी के लिए आप इतना जानिए। फिर अब देखिए हेक्सोकाइनेज और ग्लूकोकाइनेज में क्या डिफरेंस है। हेक्सोकाइनेज जो है ये हर एक सेल टाइप्स में पाया जाता है, लिविंग सेल्स में, जबकि ग्लूकोकाइनेज सिर्फ लीवर सेल्स में पाया जाता है, मतलब ये स्पेसिफिक है। ये जो आपका हेक्सोकाइनेज होता है, हेक्सोकाइनेज आपका इसका के एम लो होता है, के एम, अब देखिए, और इसका ग्लूकोकाइनेज का के एम जो होता है वो हाई होता है। अब इसके लिए आपको थोड़ी बहुत एंजाइम काइनेटिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, लेकिन अभी के लिए आप, मैं आपको इतना बता देती हूँ कि अगर किसी एंजाइम का के एम लो है तो उसकी सबस्ट्रेट के प्रति एफिनिटी बहुत हाई होती है, और अगर किसी एंजाइम का के एम हाई है तो उसका सबस्ट्रेट के प्रति एफिनिटी लो होती है, मतलब वो कम सबस्ट्रेट को यूटिलाइज कर पाएगा और हेक्सोकाइनेज ज़्यादा सबस्ट्रेट को यूटिलाइज कर पाएगा, ठीक है। अब देखते हैं इसके इनहिबिटर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हेक्सोकाइनेज का इनहिबिटर कौन है? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, जो कि फाइनल प्रोडक्ट होता है इस एंजाइम का। ये एंजाइम सबस्ट्रेट पे वर्क करती है तो फाइनली ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाती है। तो जब कोई एंजाइम अपने खुद के प्रोडक्ट से ही इनहिबिट हो जाए, मतलब ये प्रोडक्ट जब एक्सेस में बन जाता है तो इस एंजाइम को पता चल जाता है कि अब हमको काम करना क्या करना है, बंद कर देना है। तो इसको प्रोडक्ट इनहिबिशन कहते हैं, ठीक है, कि अपने प्रोडक्ट से ही इसका फंक्शन इनहिबिट हो जा रहा है। और इसका देखिए, ये जो है फॉस्फोरिलेट कर सकती है ग्लूकोज को, गैलेक्टोज को और मैनोज को। ये एंजाइम इतनी एफिशिएंट है कि ये ग्लूकोज के भी फॉस्फोरिलेट कर लेगी, गैलेक्टोज को भी कर लेगी और मैनोज को भी कर लेगी, ठीक है। तो फिर ग्लूकोकाइनेज की बात कर लेते हैं। अब ग्लूकोकाइनेज में सिर्फ ये सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज को फॉस्फोरिलेट कर सकती है, सबसे बड़ा डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस ये है कि ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से इनहिबिट नहीं होती, ठीक है। और तीसरा डिफरेंस ये है कि इसका वी मैक्स जो होता है वो बहुत हाई होता है। तो ये है आपके दो इंपॉर्टेंट एंजाइम, हेक्सोकाइनेज और glucokinase in the glycolysis process, ठीक है। और एक बात और मैं आपको बताना यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी, अगर कोई भी एंजाइम के साथ काइनेज लगा हुआ है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, वो फॉस्फोरिलेशन करवाएगा, मतलब कि प्लस करवाएगा फॉस्फेट को। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इससे जान सकते हैं कि कोई एंजाइम किस दिशा में फंक्शन करेगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने glycolysis के प्रोसेस को। सबसे पहला प्रोसेस है फॉस्फोरिलेशन, जैसे कि मैंने आपको बताया था। अब देखिए यहाँ पे मैंने दसों स्टेप्स जो हैं वो लिख दिए हैं। ये notes आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे, तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके आप ये notes प्रॉपर ले सकते हैं अगर आपको इंटरेस्ट हो तो। यहाँ पे मैंने देखिए सारे फेजेस को दो पार्ट में डिवाइड करके स्टेप लिख लिया। आप जब भी, अब मैं तो ये सजेस्ट करूँगी आपको कि आप अपने खुद के भी notes बनाएं। तो आप कॉपी पे अगर इसे याद करना चाहते हैं तो एक पहले अच्छे से आप दो पेज में, एक में प्रिपरेटरी फेज लिख लीजिए, एक में पे ऑफ फेज लिख लीजिए, और उसके बाद में कंपेरेटिवली लिखिए, जिससे कि आपको पता चले कि हाँ यहाँ पे एटीपी लग रहा है, यहाँ पे एटीपी मिल रहा है, ठीक है। अब आप देखिए पहले स्टेप से स्टार्ट करिए। आपका ध्यान होना चाहिए कि इस स्टेप में एक्चुअली में हो क्या रहा है, मतलब कि फॉस्फोरिलेशन हो रहा है, ठीक है। और दूसरा ध्यान होना चाहिए कि सबस्ट्रेट क्या है और आपको फाइनली प्रोडक्ट मिल क्या रहा है। ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है।
तो हम देखते हैं पहले स्टेप में क्या हो रहा है। पहले स्टेप में हो रहा है फॉस्फोरिलेशन। और ये बात आपको याद रखनी होगी कि आप अगर आपको इसको आराम से याद करना है तो आप नंबर्स के साथ प्रोसेस को कोरिलेट कर लीजिए। जैसे स्टेप फर्स्ट में फॉस्फोरिलेशन हो रहा है, ठीक है, ये बात याद कर लीजिए। फिर स्टेप सेकंड में आइसोमराइजेशन हो रहा है, स्टेप थर्ड में फॉस्फोरिलेशन अगेन हो रहा है, फिर स्टेप फोर्थ में आपकी क्लीवेज हो रही है, फिर स्टेप फाइव में आइसोमराइजेशन हो रहा है, स्टेप सिक्स में आपका ऑक्सीडेशन हो रहा है, स्टेप सेवन में सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन हो रहा है, स्टेप एट में शिफ्ट हो रहा है, स्टेप नाइन में डिहाइड्रेशन हो रहा है और स्टेप टेन में सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन अगेन हो रहा है। ये बात आपको याद रखनी है कि किस स्टेप में कौन सा केमिकल रिएक्शन अकर कर रहा है, ठीक है। अब आपको एक बात और ध्यान देनी है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा आता है, ठीक है, आपको इस बात पे बहुत एम्फेसिस देना है। यहाँ पे ये पूछा जाता है कि कंट्रोल glycolysis का मतलब कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं। तो एक बात हमेशा याद रखिएगा कि किसी भी प्रोसेस को वही स्टेप कंट्रोल करता है जो कि इरिवर्सिबल होता है। मतलब आप यहाँ से यहाँ जा सकते हैं और यहाँ से यहाँ भी जा सकते हैं। अगर आप ए टू बी है, ठीक है, तो अगर आप ए से बी बन सकते हैं और बी से ए बन सकते हैं तो इसमें कोई कंट्रोल नहीं है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आपके पास एक इरिवर्सिबल स्टेप है, जैसे अगर आप ए से बी बन गए तो आप बी से ए बन सकते हैं, लेकिन अगर आप बी से सी बन गए और ये स्टेप जो है रिवर्सिबल नहीं है, इरिवर्सिबल स्टेप है, तो आप सी को फिर से ए नहीं बना सकते हैं, ठीक है, नहीं बन सकता ये। तो यहाँ पे कंट्रोल क्या हो रहा है, कंट्रोल इस वाले स्टेप में कंट्रोल हो रहा है। इस ये स्टेप जो है इस प्रोसेस को कंट्रोल कर रहा है। अगर आपको सी प्रोडक्ट चाहिए तो इस रिएक्शन के लिए ए का सी बनने के रिएक्शन में जो कंट्रोलिंग प्रोसेस है वो बी टू सी है, क्योंकि ये स्टेप जो है वो इरिवर्सिबल है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर कोई भी केमिकल रिएक्शन है तो उसको कंट्रोल कौन सा करेगा, वो स्टेप जो कि उसका इरिवर्सिबल स्टेप है। तो स्टेप फर्स्ट में फॉस्फोरिलेशन होता है, ग्लूकोज का फॉस्फोरिलेट किया जाता है। उसके बाद में क्या होता है, नेगेटिव चार्ज जो होता है फॉस्फेट का, ठीक है, वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को ट्रैप कर लेता है, उसका जो सिक्स नंबर का कार्बन रहता है उसको ट्रैप कर लेता है सेल के अंदर, ठीक है। तो ऐसे होता है फॉस्फोरिलेशन। यहाँ पे एंजाइम आपकी, मैंने जो हेक्सोकाइनेज बताया वो यहाँ पे एंजाइम वर्क करती है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये एंजाइम अकेले काफ़ी नहीं है, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपका कोई एक बाइवेलेंट जो हो मेटल हो, जैसे कि एन जी टू प्लस हो या फिर मैंगनीज हो, ठीक। नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पे देखिए रिएक्शन भी मेंशन करके रखा हुआ है। यहाँ पे देखिए ग्लूकोज है, वहाँ पे हेक्सोकाइनेज लगा, एम जी प्लस लगा और यहाँ पे ए टी पी प्रोवाइड करवाया गया। ए टी पी कन्वर्ट हो गया ए डी पी में और फाइनली आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। आपका ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट यहाँ पे मिल गया आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप देखिए, अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, ये आपका आइसोमराइजेशन हो गया। इस स्टेप में कुछ नहीं करना है, इस स्टेप में सिंपली क्या हो रहा है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो अभी आपका बना ना, उसमें फिर एक एंजाइम लगेगी फॉस्फोग्लूको आइसोमरेज। अब देखिए आधा काम आपका हो जाएगा अगर आप एंजाइम पे ध्यान देंगे। अगर आइसोमराइ आइसोमरेज लिखा हुआ है यहाँ पे, मतलब कि आइसोमराइजेशन होगा, ठीक है, तो ये आइसोमराइज्ड हो जाएगा फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में। अब ये हमें लाता है, देखिए यहाँ पे ये रिवर्सिबल रीअरेंजमेंट है, मतलब कि ये फिर से हो सकता है, तो ये कंट्रोल नहीं करेगा आपके glycolysis के प्रोसेस को। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, सॉरी, हम्म, नेक्स्ट स्टेप पे देखिए, हमेशा आपको बस तीन चीज़ें देखनी है कि प्रोसेस क्या हो रहा है, प्रोडक्ट और रिएक्टेंट क्या है और एंजाइम कौन सी लग रही है। आधे क्वेश्चन आपके glycolysis के यहाँ से सॉल्व हो जाएँगे। अब देखिए स्टेप थर्ड है जो फॉस्फोरिलेशन का, इसमें आपका ये भी इरिवर्सिबल स्टेप है, मतलब स्टेप फर्स्ट हो गया अभी तक और स्टेप थर्ड हो गया, ये हमारा इरिवर्सिबल निकल गया, मतलब कि ये कंट्रोल करेगा। अब फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो बना हमारा, जो कि सिक्स कार्बन नहीं था, वो फिर कन्वर्ट हो गया आपका फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट में। यहाँ पे फॉस्फोरिलेशन हो रहा है, एडिशन ऑफ फॉस्फेट हो रहा है, तो अभी तक देखिए आपका सिक्स कार्बन पे था, फॉस्फोरिलेशन हुआ था तो फॉस्फेट ऐड हो गया था। अब यहाँ पे फर्स्ट कार्बन पे भी आपका जो है फॉस्फोरिलेशन हो गया है और यहाँ पे आपका जो बन गया है फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, मतलब यहाँ पे दो फॉस्फेट ऐड हो गए आपके ग्लूकोज मॉलिक्यूल में। तो देखिए ग्लूकोज से शुरू हुआ, हुआ था आपका जर्नी, ग्लूकोज से पहले फॉस्फोरिलेशन करवाया गया ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, then again glucose six phosphate को आइसोमराइज कराया गया फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, एंड देन अगेन आपका फॉस्फोरिलेशन करवाया गया है फोर्थ, थर्ड स्टेप पे और वो बन गया है fructose one six bis phosphate. Now fourth step में देखिए क्या हो रहा है, फोर्थ स्टेप में हो रहा है क्लीवेज। अब यहाँ पे जो फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेटेज है, ये एंजाइम जो है वो क्लीव कर देती है इसको, फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट को क्लीव कर देती है। फोर्थ स्टेप में आपका फ्रक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट को एल्डोलेज और जिंक मेटल के द्वारा कन्वर्ट कर दिया जाएगा, स्प्लिट कर दिया जाएगा, मोर अप्रोप्रिएटली स्प्लिट कर दिया जाएगा ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में। ये दोनों थ्री कार्बन कंपाउंड है, दोनों थ्री थ्री कार्बन है, तो सिक्स कार्बन टूट के इसमें ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट में बनेगा। अब देखिए यहाँ पे एक चांस है कि डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट जो है फिफ्थ स्टेप में ये भी आइसोमराइज हो गया आपका ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट ही बन जाएगा। तो हमें काम किसका है, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट का, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। हमें जो आगे लेकर जाना है पे ऑफ फेज में वो है आपका glyceraldehyde three phosphate G three P, जो मैंने पहले बताया था आपको। यहाँ पे इंपॉर्टेंट एंजाइम है ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज, ओके।
Let's move to the next phase now. तो पे ऑफ फेज का स्टार्टिंग होता है सिक्स स्टेप से, जो कि है ऑक्सीडेशन। इसमें दो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट जो है ऑक्सीडाइज हो जाते हैं वन थ्री बिसफॉस्फोग्लिसरेट में, ठीक है। यहाँ पे एंजाइम आपकी लगती है जी थ्री पी डिहाइड्रोजनेज और यहाँ पे इनहिबिटर है, तो इसको आप याद रखिएगा, आयोडो एसीटेट जो है ये इनहिबिट करता है जी थ्री पी डिहाइड्रोजनेज को। कैसे इनहिबिट करता है? एक कोवेलेंट डेरिवेटिव फॉर्म कर लेता है सल्फर ग्रुप का एक्टिव साइट पे, ओके। अब नेक्स्ट स्टेप है आपका सेवन्थ स्टेप है, जो कि है सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, आपने कई बार सुना होगा इसे। तो इसमें सिंपली इसका कुछ, तो इस स्टेप में क्या होता है, इसमें बस सिंपली ये चीज़ समझनी है आपको कि इसमें देखिए एटीपी हो रहा है ऐड और वो एटीपी बन जा रहा है, मतलब कि यहाँ पे फॉस्फेट को जो है ऐड किया जा रहा है। तो ये फॉस्फेट आया कहाँ से? ये फॉस्फेट लिया गया सबस्ट्रेट से। यही रीज़न है सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन कहने का इस स्टेप को। इसमें जो है सबस्ट्रेट से फॉस्फेट को लेके एडीपी को एटीपी में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। ये बहुत हाई एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड जो है, फॉस्फेट ग्रुप जो है वो ट्रांसफ़र किया जाता है वन थ्री बाई फॉस्फेट से एडीपी को, जो कि बना लेता है एटीपी, ठीक है। यहाँ पे आपके एंजाइम जो है वो है phosphate glycerate kinase. Very important enzyme, you have to remember it because it always ask in exam. The name is because ATP is formed and phosphate donor is a substrate, जैसे कि मैंने आपको बताया। अब देखिए, formation of ADP to ATP by direct transfer of phosphoryl group from a high energy compound is substrate level phosphorylation. तो अब हमारे पास यहाँ पे एक एटीपी, दो एटीपी बन गए और यहाँ पे आपके पास बच गया थ्री फॉस्फोग्लिसरेट। अब नेक्स्ट स्टेप है आपका एट्थ स्टेप है, जो कि है शिफ्ट। इस स्टेप में कुछ नहीं होगा, इस स्टेप में बस जो आपका, अ, अ, प्रोडक्ट बना था अर्लियर स्टेप्स में वो शिफ्ट कर जाएगा। जैसे जो अपना फॉस्फेट है वो शिफ्ट कर देगा, ये थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से टू फॉस्फोग्लिसरेट बन जाएगा, ओके। यहाँ पे the remaining ester linkage with low free energy of hydrolysis is shifted from position three to position second. Then we are on to the ninth step, that is dehydration. यहाँ पे आपके जो टू फॉस्फोग्लिसरेट है इसको डिहाइड्रेट किया जाएगा, मतलब यहाँ पे वाटर को रिड्यूस किया जाएगा, ठीक है। Water is remove from two P G to form a high energy enol phosphate linkage. यहाँ पे देखिए जब डिहाइड्रेशन हो रहा है तो कौन सा बन रहा है आपका linkage, enol phosphate linkage. Enzyme लग रही है एनोलेज, और यहाँ पे देखिए इनहिबिटर भी है। जहाँ पे इनहिबिटर है वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा ध्यान देने की ज़रूरत है, फ्लोराइड। तो आपका डिहाइड्रेशन का इनहिबिटर हो गया फ्लोराइड, या फिर ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एनोलेज का इनहिबिटर कौन है, तो फ्लोराइड, ओके।
And here comes the last step. In the last step, here again substrate level phosphorylation occur, and this is also irreversible step. So we have first step, third step and now 10th step, which are the controlling steps because they are irreversible. Okay, so here यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, टू फॉस्फोएनॉल पायरुवेट आपका बना था अर्लियर स्टेप में, ये जो है यहाँ पे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोरिलेशन अकर करेगा, एंजाइम लगेगी पायरुवेट काइनेज, और इसके साथ एक कोई भी जब भी, भी काइनेज एंजाइम लग रही है एक बाइवेलेंट आयन जरूर लग रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आपका फाइनल प्रोडक्ट पायरुवेट बन जाएगा। तो एक ग्लूकोज से आपके दो पायरुवेट बन रहे हैं, ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से आपका glycolysis के स्टेप्स क्लियर हो गए और ये लेक्चर कंप्लीट हो गया। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है या फिर आपको कोई भी, अ, डिस्कशन करना तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और ये notes आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। Okay, thank you very very much.